आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं GoPro9 के बारे में, जो इंडिया में लॉन्च हो चुका है और उसमें टॉप 12 फीचर्स दिए गए हैं। कौन से हैं 12 फीचर्स ऐसे जो GoPro9 को बेस्ट बनाता है और क्या है उसकी स्पेसिफिकेशन, कैसा है GoPro9, जानते हैं इस वीडियो में। तो हेलो फ्रेंड, मेरा नाम नीरज, चैनल का होस्ट और आपका दोस्त Technical Neeraj etc. आइए दिखाते हैं। GoPro9 इंडिया में लॉन्च हो गया और GoPro9 में जो है टॉप 12 फीचर्स दिए गए हैं और आप देख सकते हैं ये हैं टॉप 12 फीचर्स। और मैं एक एक फीचर्स के बारे में आप सभी से बात करूंगा, एक्सप्लेन करूंगा। वीडियोस आप सभी के लिए यूजफुल होने वाली है अगर GoPro आपको पसंद है, GoPro कैमरा आप यूज करते हैं तब। आइए एक एक फीचर्स के बारे में एक्सप्लेन करते हैं। नंबर वन, जिसमें आप सभी को जो है 20 मेगापिक्सल्स कैमरा दिया गया है। अगर GoPro9 से आप फोटोज़ को क्लिक करते हैं, आप वहां पे अच्छे से अच्छे स्मूथ फोटोज़ को क्लिक कर पाएंगे, एच डी आर भी मोड पे फोटोज़ को क्लिक कर पाएंगे। ये है नंबर वन फीचर्स जो GoPro9 में दिया गया है। नंबर दूसरे की बात करते हैं, जिसमें GoPro9 में आप सभी को 4K 5K recording दिया गया है। जहाँ पे 4K पे अगर आप रिकॉर्डिंग करते हैं तो आपको जो है 60 फ्रेम रेट पर सेकंड पे दिया जाएगा। अगर 5K पे रिकॉर्ड अगर आप करते हैं तो आपको वहाँ पे 30 फ्रेम रेट पर सेकंड पे दिया जाएगा, जो कि GoPro 8 में आप सभी को 4K recording 30 frame rate पे दिया गया, 60 फ्रेम पे नहीं। जो कि GoPro9 में आप सभी को 4K recording 60 frame rate पर सेकंड पे दे दिया गया है। यहाँ पे 5K recording जो है आपको 30 फ्रेम पर सेकंड मिलता है। 1080p पे अगर आप रिकॉर्डिंग करते हैं तो वहाँ पे आप सभी को 120 फ्रेम पर सेकंड मिल जाएगा। अगर लाइनर पे आप करते हैं तो वहाँ पे 240 फ्रेम पर सेकंड आप सभी को मिल जाएगा रिकॉर्डिंग करने के लिए। ये हैं काफ़ी सारे वीडियो को फॉर्मेट जो अलग-अलग फ्रेम रेट्स के हिसाब से दिए गए हैं, आप वीडियोस को पोस्ट करके पढ़ भी सकते हैं। नंबर तीसरा, GoPro9 को आप जो है 33 फीट और 10 मीटर की गहराई में ले जा सकते हैं। waterproof दिया गया सपोर्ट, जो कि बहुत ज़्यादा गहरा है। 33 फीट जो है ले जाना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है, काफ़ी गहरा हो जाता है। GoPro9 में बेटर जो है waterproof की जो है सपोर्ट दिया गया है, जहां पे आप 10 मीटर एंड 33 फीट की गहराई में जा सकते हैं लेकर। नंबर चार, GoPro9 में HyperSmooth 3.0 का सपोर्ट मिलता है, जहां पे आप अपनी वीडियोस को बनाते समय बहुत ज़्यादा स्टेबलाइजेशन रहेगा और वीडियोस बहुत स्मूथ बनेगी, जहां पे सेक आने का चांस जो है बिल्कुल भी नहीं रहेगा। अगर आप इसे गिम्बल पे इस्तेमाल करते हैं तो वहाँ पे और ज़्यादा स्मूथ बन जाएगा, जो कि यहाँ पे 3.0 का हाइपर स्मूथ का सपोर्ट दे दिया गया है। नंबर पाँच, GoPro9 में आप सभी को इनबिल्ड माउंटिंग का सपोर्ट मिल जाता है, जिसकी वजह से आप किसी भी ट्राईपोर्ट में GoPro9 को अटैच करा सकते हैं बिना केस के। केस की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप किसी भी ट्राईपोर्ट पे अगर अटैच कराना चाहते हैं, माउंट करना चाहते हैं GoPro9 को, आप कर सकते हैं बड़े आसानी से। नंबर छः, GoPro9 में स्लोमो का ऑप्शन दे दिया गया है, जहां पे आप एट एक्स तक आप स्लोमो बना सकते हैं।
GoPro9 से इस वीडियोस को शूट कर पाएंगे। नंबर सात, GoPro9 में डाटा ओवरले का ऑप्शन दे दिया गया है, जहां पे आप GoPro ऐप के थ्रू जो है डायरेक्टली अपनी वीडियोस या फ़ोटोज़ को जो है सेव कर पाएंगे, जहां पे आपको कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है। नंबर आठ, GoPro9 में 1080p पे आप स्ट्रीमिंग कर सकते हैं, live streaming. अगर आप किसी भी सोशल मीडिया पे स्ट्रीमिंग करना चाहते हैं तो फ़ोन के द्वारा कनेक्टिविटी करा के जो है आप 1080p पे live streaming कर सकते हैं GoPro9 के थ्रू से। GoPro9 में आप जो है वॉइस कमांड को ऑप्शन दे सकते हैं, जहां पे आप अपने वॉइस से GoPro9 को कंट्रोल में कर सकते हैं। कोई भी कमांड देना चाहते हैं तो आप बोलकर GoPro9 को कंट्रोल कर सकते हैं। नंबर दस, GoPro9 में आपको शेड्यूल्स कैप्चर दिया गया है, जहां पे अगर कोई फ़ोटोज़ या वीडियोज़ को स्टार्ट करना चाहते हैं या कोई फ़ोटोज़ को कैप्चर करना चाहते हैं तो आप वहां पे टाइमर को सेट कर सकते हैं और उसके हिसाब से आप फ़ोटोज़ को क्लिक कर पाएंगे। टाइमर लगा के GoPro9 camera को रख के उसके बाद जो है फ़ोटोज़ को कैप्चर कर सकते हैं। नंबर ग्यारह, GoPro9 में SuperPhoto plus HDR का ऑप्शन मिल जाता है, जहां पे आप सुपर फोटोज़ को भी क्लिक कर सकते हैं HDR के साथ भी। आप अपनी कोई भी फ़ोटोज़ को HDR में भी क्लिक कर पाएंगे। और नंबर बारह, जहां पे आप रॉ फाइल्स को भी शूट कर पाएंगे। अगर कोई भी फ़ोटोज़ या वीडियोज़ को आप शूट करना चाहते हैं तो रॉ फाइल्स में भी आप क्लिक कर पाएंगे, शूट भी कर पाएंगे, जहाँ पे आपको ये ऑप्शन आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा बेटर होने वाला है। बात कर लेते हैं GoPro9 के डिस्प्ले के बारे में। GoPro9 में डुअल डिस्प्ले दे दिया जाता है। एक आपको पीछे की तरफ डिस्प्ले मिलता है जहां पे आपको टच के साथ जो है सपोर्ट मिलता है, और दूसरा डिस्प्ले आपको जो है फ्रंट में मिलता है जहां पे आप GoPro9 से फ्रेम को व्यू देख सकते हैं। अगर आप एक ब्लॉगिंग करते हैं GoPro9 camera के साथ तो आपके लिए जो होता है ज़्यादा बेटर होने वाला है, जिससे आप GoPro9 को फ्रेम देख सकते हैं, बेटर देन हो सकता है। जिस तरीके से आप GoPro9 को यूज करेंगे आपको फ्रंट व्यू दिखेगा। ये ज़्यादा बेटर ऑप्शन है GoPro9 में जो इसे होना चाहिए था। GoPro9 से ब्लॉगिंग शूट करने का मज़ा ही कुछ अलग है। GoPro9 की बैटरी की बात कर लिया जाए, अगर बैटरी की बात करते हैं तो इसमें आप सभी को जो है सत्रह सौ बीस एम एच की बैटरी मिल जाती है, जो कि बैटरी इसकी जो है GoPro 7 या 8 ब्लैक से ही बड़ी है, क्योंकि GoPro9 का बैटरी जो है GoPro9 में ही लगेगा, ना कि आप GoPro9 की बैटरी GoPro 7 या 8 में लगा सकते हैं। GoPro9 का बैटरी सिर्फ GoPro9 में ही लगेगा, क्योंकि उसकी बैटरी की साइज़ जो है उससे बड़ी है। GoPro9 में एक कमाल का फीचर्स ये दिया गया है, जहां पे आप GoPro9 में लेंस को चेंज कर पाएंगे, अलग-अलग लेंस को अपने हिसाब से लगा पाएंगे। ये ज़्यादा एक बेटर फीचर्स है जहां लोग अपने हिसाब से लेंस को लगा पाएंगे। GoPro9 के आइडियो फीचर्स की बात किया जाए तो जहां पे GoPro9 में USB-C type का ऑप्शन दिया गया है, जहां पे आप अटैच करा सकते हैं 3.5 mm का जैक, वो भी डायरेक्ट नहीं अटैच करा पाएंगे आप, मीडिया मोड आपको परचेज करना पड़ेगा, जिसकी वजह से आप GoPro9 में मीडिया मोड के साथ अटैच करा सकते हैं एक्सटर्नल माइक कोई भी, या रोड या बोया जो भी माइक आप अटैच कराना चाहते हैं 3.5 पॉइंट mm जैक के साथ अटैच करा पाएंगे। अगर आप GoPro9 का मीडिया मोड एसेसरीज को परचेज करते हैं तो आप सभी को उसमें एडवांस्ड विंड नॉइस रेडिएशन का ऑप्शन मिल जाएगा, जिसकी वजह से आप अपनी साउंड क्वालिटी को अच्छे से अच्छे रिकॉर्ड कर पाएंगे। उसी में आप सभी को ऑप्शन मिल जाता है 3.5 mm जैक का, जिसमें आप एक्सटर्नल माइक को यूज कर पाएंगे। चाहे आप उसमें रोड का वायरलेस माइक को अटैच करा पाएंगे या रोड का वीडियो माइक को भी अटैच करा पाएंगे या बोया को माइक को भी अटैच करा पाएंगे। बात करते हैं GoPro9 के कनेक्टिविटी फीचर्स कौन-कौन से मिल जाते हैं। कनेक्टिविटी फीचर्स आपको GoPro9 में वाईफाई, ब्लूटूथ, जीपीएस इनेबल का ऑप्शन मिल जाता है और साथ में आपको एचडीएमआई का सपोर्ट मिल जाता है विथ मीडिया मोड के साथ। अगर आप मीडिया मोड एसेसरीज को खरीदते हैं तब जाके आप एचडीएमआई का भी ऑप्शन को कनेक्ट करा पाएंगे, अलग से डिस्प्ले देख पाएंगे। तो यहाँ पे आपको जो है GoPro9 में माइक्रो यूएसबी के बजाय यूएसबी सी टाइप का ऑप्शन दे दिया गया है। ये थे GoPro9 के टॉप 12 फीचर जो मैंने आप सभी को बताया। अगर GoPro9 के बारे में डिटेल में आपको जानना है तो मैं डिस्क्रिप्शन में आप सभी को लिंक दे दूंगा, आप वहां से जाके देख सकते हैं। तो आई होप वीडियो आप सभी को पसंद आया होगा। अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में वीडियो लाइक एंड शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। ऐसे आप सभी के लिए वीडियोस बनाता रहूँगा। तब तक के लिए महादेव, जय हिंद, वंदे मातरम। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के लिए, तब तक के लिए बाय बाय।